Hey guys, back to the another blog. This is Dheeraj Sharma and watching DK MotoLife. तो आज मैं कोई बाइक से रिलेटेड कोई वीडियो नहीं लेके आ रहा। आज मैं एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, एक अपडेट जो कि मेरे टीवी में आया हुआ है। मैंने एक सैमसंग का टीवी लिया था जो जो कि रन करता है Tizen OS को, और इसमें काफ़ी टाइम से जो है MX player का सपोर्ट नहीं था, लेकिन फाइनली मैंने अपने टीवी को आज अपडेट किया है। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। सेटिंग में जाते हैं, सपोर्ट में आते हैं एंड सॉफ्टवेयर अपडेट पे देखते हैं। देखिए सॉफ्टवेयर अपडेट दिखा रहा है आपको करंट वर्जन 2111 वर्जन, ठीक है, जो कि अभी लेटेस्ट अपडेट है। और मैं आपको टीवी के बारे में कंफर्म कर देता हूँ कि टीवी मेरा सैमसंग है या नहीं है। देखिए सैमसंग का टीवी है, मॉडल नंबर दिखा रहा है आपको, सीरियल नंबर दिखा रहा होगा आपको, ठीक है। अब इस टीवी में क्या था कि पहले जो है ना <clears throat> आपका MX player TV का ऐप सपोर्ट नहीं करता था, ठीक है। फाइनली इस अपडेट के बाद आपके भी टीवी में जो है MX player app जो है वो वर्किंग करेगा। बताता हूँ कैसे। सबसे पहले आप अपने ऐप सेक्शन में जाएंगे, जो ऑलरेडी मैंने इंस्टॉल कर दिया है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। या तो आप डायरेक्टली ऊपर जो है सर्च कर सकते हैं, वहाँ पे देख सकते हैं सर्च का ऑप्शन है, या तो आप सर्च कर सकते हैं, या फिर आप बिल्कुल नीचे आएंगे, वीडियो का सेक्शन है, वीडियो सेक्शन में जाएंगे एंड यहाँ पे देखिए फाइनली बूम, ये आपका MX player installed मैंने करा हुआ है, आप इंस्टॉल कर सकते हैं, आपके पास इंस्टॉल करने का ऑप्शन आएगा। तो ये ये, ये जो वर्जन अभी आप देख रहे हैं, इस वर्जन में ना तो कोई ऐड आता है अभी, ठीक है, ना तो कोई लॉगिन का ऑप्शन आएगा। क्यों? क्योंकि जस्ट अभी अभी जो है Tizen OS में ये जो ऐप है वो लॉन्च हुआ है, इसीलिए कंपनी मेरे ख्याल से कोई ऐड और लॉगिन का ऑप्शन नहीं दे रही है। इन फ्यूचर में जितने ज़्यादा इंस्टॉल होंगे ये वीडियोस, उतने ज़्यादा ऐप्स और लॉगिन का ऑप्शन में भी आ सकता है। तो अब इसको ओपन करके देखते हैं, ठीक है। ये जो आपका टीवी जो है, और सॉरी, ये जो आपका ऐप है, एप्लीकेशन, ये ऑन हो चुका है और कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। देखिए साइड में आपका सर्च का home, movies, TV show, web series, setting and exit का ऑप्शन। तो सेटिंग में देखते हैं क्या इसको, ये आपकी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं और ये अबाउट देखते हैं क्या है। ये वर्जन 1.0 है, बिल्कुल लेटेस्ट अभी लॉन्च हुआ है, इसीलिए 1.0 दिखा रहा है। अब इसमें कुछ प्ले करते हैं, जैसे कोई वेब सीरीज प्ले करके देखते हैं। तो ये देखिए जितने भी वेब सीरीज है, भोकाल सीजन 2, एक थी बेगम, ये जितने भी आपके पास वेब सीरीज दिख रहे हैं ये सारे इसमें अवेलेबल हैं। मेरा फेवरेट रक्तांचल, भोकाल, ये सारे जितने भी मस्त मस्त है जितने भी, अब आप अपने टीवी में देख सकते हैं। पहले ये टीवी के लिए ऐप अवेलेबल नहीं था, जो Samsung TV जो यूज़ कर रहे हैं उनके लिए, और फाइनली जो है अब ये आपके टीवी में आ गया है। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन वीडियो थी, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन मुझे देनी जरूरी थी क्योंकि बहुत से लोग जो है ना वो फेक वीडियो बनाते हैं और ब्राउज़र में वो अपना MX player प्ले करके दिखाते हैं कि आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं इस ऐप को, बट ऐसा कुछ था ही नहीं। मैंने भी काफ़ी गूगल पे सर्च किया, फाइनली लॉन्च हो चुका है। अब आप अपने टीवी में जो सैमसंग का टीवी यूज़ करते हैं, जो, जो Tizen OS पे वर्किंग है, रनिंग है, उसमें आप ये ऐप को यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी समय के बाद इन्होंने लॉन्च किया, लेकिन फाइनली लॉन्च कर ही दिया।
एंड एकदम फैबुलस चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई ग्लिच वगैरह नहीं है अभी तक तो, ठीक है। तो चलिए वीडियो को सपोर्ट करना मेरे को, ठीक है, और सॉरी मेरे चैनल को सपोर्ट करना। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। ये कोई इन्फॉर्मेशन वीडियो थी, कोई ऐसे रिलेटेड वीडियो नहीं थी, ठीक है। Thank you, bye bye.